देश और प्रदेश में कोरोना वैश्विक महामारी का संकट लगातार जारी है, लेकिन Rajasthan सरकार और चिकित्सा विभाग की ओर से इस महामारी के दौरान जो प्रयास किए गए उनकी केंद्रीय स्तर पर भी तारीफ की गई। साथ ही इस संकट को रोकने में भी काफ़ी सफल Rajasthan सरकार और चिकित्सा विभाग रहा है। हमारे साथ हैं चिकित्सा मंत्री रघु शर्मा जी। सर, एक तरह से अब सुपर मॉडिफाइड लॉकडाउन लागू है प्रदेश में, तो अब किस तरह की मॉनिटरिंग प्रदेश की ओर की जा रही है सरकार की ओर से?
देखिए, हमारे यहाँ तो पहले से ही मॉनिटरिंग पे पूरा ध्यान दिया गया। खुद मुख्यमंत्री जी जिस ढंग से उन्होंने पिछले दो ढाई महीने में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की, मीटिंग्स की, डायरेक्शंस जारी किए, डिसीजन लिए। जिस प्रदेश में दो मार्च को जब पहला पॉजिटिव केस आया तो हमारे यहाँ टेस्टिंग फैसिलिटी थी नहीं। उसके बाद इसी अवधि में 18,250 टेस्ट आज हम करने की कैपेसिटी में हैं। जो कहा गया वो करके दिखाया गया। और अब हमारा लक्ष्य है कि इसको पच्चीस हज़ार ले जाएं, एक दिन में पच्चीस हज़ार। पूरे कंट्री में 35 लाख टेस्ट हुए हैं, Rajasthan में साढ़े चार लाख टेस्ट हो चुके हैं और अकेले सवाई मानसिंह चिकित्सालय में एक लाख दस हज़ार टेस्ट हुए हैं। तो हमने टेस्टिंग कैपेसिटी हमारी बढ़ाई, टेस्टिंग ज़्यादा से ज़्यादा की। अब आप देख सकते हैं कि Rajasthan में आज दिनांक तक टोटल पॉजिटिव केसेस चार हज़ार नौ हज़ार चार सौ पिचहत्तर हुए। हमारे उसमें से ठीक हो गए छः हज़ार पाँच सौ छः। Recovery rate sixty eight point six six percent है हमारा। ये रिकवरी रेट कंट्री में किसी भी राज्य का नहीं है। और टोटल जो हमारे पॉजिटिव केसेस अभी हैं पूरे स्टेट के अंदर वो है सत्ताईस सौ छियासठ। और जो मई के महीने में हमारे महाराष्ट्र से, बम्बई से, सूरत से, अहमदाबाद से, जो कि कंट्री के सबसे सर्वाधिक हॉटस्पॉट थे, वहाँ से हमारे माइग्रेंट लेबर, प्रवासी राजस्थानी करीब 10 लाख से ज़्यादा प्रदेश के अंदर आए। उनके पॉजिटिव केसेस की संख्या है सत्ताईस सौ बारह। अगर सत्ताईस सौ छियासठ में से सत्ताईस सौ बारह निकाल दो तो हमारे प्रदेश का जो ओरिजिनल फिगर है पॉजिटिव केसेस का वो तो 54 ही रह गया। इसका मतलब Rajasthan ने इस महामारी को नियंत्रित करके रखा है। आगे क्या होगा कोई नहीं कह सकता, डब्ल्यू एच ओ नहीं कह सकता, क्योंकि सब लोग अंदाज लगा रहे हैं कि इसका पीक आएगा, कब आएगा, कब नहीं आएगा, कब तक चलेगी ये महामारी। इलाज इसका अभी तक आया नहीं है, वैक्सीन भी नहीं आया है। ऐसी परिस्थिति में हम लोग ये भी करने में कामयाब रहे हैं कि Rajasthan की सात करोड़ चालीस लाख जनता को एजुकेट कर पाए, उनकी जहन में सावधानी ही इस महामारी का बचाव है, ये हम उनके जहन में उतार पाएँ। इसीलिए आज Rajasthan में चाहे ग्रामीण क्षेत्र हो, कोई इलाका हो, हर आदमी मास्क लगाए हुए दिखता है, हर आदमी दो गज की दूरी की बात करता है, हर आदमी बार बार साबुन से हाथ धोने की बात करता है। ये ये आम आदमी में भावना जागृत हुई, मुझे अपने आप को स्वस्थ रखना है। अब लॉकडाउन तो फाइव चल रहा है, सब कुछ रिलैक्स हो गया, कुछ चंद चीज़ों को छोड़ के पटरी पे ज़िंदगी आ भी रही है। और जैसा डब्ल्यू एच ओ ने कहा कि कोरोना के साथ जीने की आदत डालनी पड़ेगी, तो वो काम प्रदेशवासी खुद ही कर रहे हैं।
सर, पहले Bhilwara मॉडल बनकर उभरा, जैसे Bhilwara में केसेस बढ़े, सरकार ने जो प्रयास किए उस Bhilwara में काफ़ी पूर्णतः कोरोना मुक्त हुआ और उसके बाद Jaipur में लगातार केसेस बढ़े। Jaipur में सरकार ने माइक्रो लेवल पर मॉनिटरिंग की और जो प्रयास किए, क्या है Jaipur का ऐसा मॉडल कि Jaipur की ये कहा जाता था कि तो तंग गलियाँ हैं, सकरी गलियाँ हैं परकोटे में, जिस, जिसकी वजह से Bhilwara मॉडल काम नहीं करेगा, लेकिन पूरी तरह से सरकार के जो प्रयास रहे उससे Jaipur में भी स्थिति नियंत्रण में रही।
देखिए, Bhilwara मॉडल की तो सारी दुनिया में और पूरे देश में तारीफ हो रही है। पहले पहले जो हॉटस्पॉट बना Bhilwara ही बना, 26 पॉजिटिव केस आना एकदम चौंकाने वाली खबर थी। और जिस ढंग से रूथलेस कंटेनमेंट वहाँ किया गया, वहाँ पे कर्फ्यू लगाया गया, एक किलोमीटर के दायरे में, तीन किलोमीटर के दायरे में, पाँच किलोमीटर के दायरे में, जिस ढंग से एक्टिव सर्विलेंस का काम किया गया और स्वास्थ्य विभाग की टीमें करीब बत्तीस सौ टीमें वहाँ पर गठित की गई, रैपिड रिस्पांस की टीम वहाँ भेजी गई, मेडिकल डायरेक्टरेट से हमारे वरिष्ठ अधिकारियों को हमने वहाँ भेजा और 28 लाख लोगों के घर घर जाके वो स्क्रीनिंग की गई है। 6 लाख लोगों को होम क्वारंटीन किया गया, अठारह हज़ार I L I cases को आइडेंटिफाई करके और इंस्टीट्यूशनल क्वारंटाइन में रखा और जो पॉजिटिव केसेस आए उनको ट्रीटमेंट के लिए Jaipur और वहाँ रखा गया। वहाँ टेस्टिंग फैसिलिटी थी नहीं, वो टेस्टिंग फैसिलिटी Bhilwara में भी डेवलप हुई है। कुल मिला के कर्फ्यू लगाया गया, किसी के आने जाने पे प्रतिबंध रहा। ये जो प्रैक्टिस रही, इसीलिए Bhilwara मॉडल पूरे देश में चर्चित रहा। उसके बाद हॉटस्पॉट बन गया रामगंज। अब रामगंज लोगों ने कहा Bhilwara को तो इन्होंने कर लिया, रामगंज कैसे करोगे, जहाँ की अब बसावट वॉल सिटी का एरिया है, एक मकान में पचास पचास फैमिली है, एक फैमिली में कई मेंबर, और जिस ढंग की थिकली पॉपुलेटेड इलाका था वो, तो फिर हमने इसको पूरे इलाके की मैपिंग करके इसको 2011 की जन जनगणना के आधार पर 30 क्लस्टर में डिवाइड किया और 30 क्लस्टर में से हर क्लस्टर में से हर रोज 21 21 सैंपल रैंडमली लिए। 630 सैंपल होते हैं ये। पर डे उसी पर्टिकुलर इलाके में 630 लोगों के रैंडम सैंपल लेके टेस्ट किए गए और जो लोग पॉजिटिव पाए गए उनको हॉस्पिटलाइज किया गया। जो आईएलआई के सिम्टम्स के केसेस थे उनको क्वारंटीन फैसिलिटी जो हमने यहाँ नायला में और मेला में डेवलप की वहाँ भेजा गया। और भी जगह जहाँ जहाँ हमने सरकारी क्वारंटीन की फैसिलिटी थी उसमें भेजा। उनके धर्म गुरुओं से बात की, भ्रांतियाँ नहीं रखें, आम आदमी ने वहाँ भी सहयोग किया क्योंकि सोशल डिस्टेंसिंग वहाँ संभव ही नहीं थी। जिस तरह की रिहाइश है वहाँ, जिस तरह लोग रहते हैं वहाँ, उसमें सोशल डिस्टेंसिंग नहीं हो सकती। तो ये जो कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग का काम बहुत तगड़े तरीके से हुआ। कौन पॉजिटिव केसेस आया, किस किस के संपर्क में आए वो, उन सब लोगों को चिन्हित किया गया। कुल मिला के आज रामगंज को भी, क्योंकि खुद भारत सरकार ने माना, हम बोलेंगे तो कोई विश्वास करता नहीं है आजकल। भारत सरकार ने जिन चार महानगरों में कोविड को नियंत्रित करने में सफलता हासिल की उसमें Jaipur नंबर एक है। तो इस तरह से जहाँ जहाँ पे पॉजिटिव केसेस आए, 200 जगह से ज़्यादा कर्फ्यू लगाना पड़ा, हमने लगाया। लोगों को सुरक्षित रखना सरकार की जिम्मेदारी थी और मुख्यमंत्री जी ने जिस लेवल से माइक्रो मैनेजमेंट किया है खुद, और क्वारंटीन फैसिलिटी Rajasthan की नंबर वन की है। 11 लाख लोग हॉटस्पॉट एरिया से प्रदेश में आ जाएं, वो भी ग्रामीण इलाकों में, और संक्रमण को हम रोक दें, ये सिर्फ और सिर्फ इसलिए संभव हुआ कि राज्य में बेहतरीन क्वारंटीन फैसिलिटी थी। गांव के अंदर ग्रामीण कमेटियां बनी, वहाँ के प्रधानाध्यापक, सरपंच, वहाँ के ग्राम सेवक, पटवारी, बीएलओ और स्वयंसेवी संस्थाओं के लोग, पुलिस, स्वास्थ्य विभाग, सबने मिलके और होम क्वारंटीन, उनसे बॉन्ड लिया गया कि मैं चौदह दिन क्वारंटीन में रहूँगा घर पे ही। दोनों पड़ोसियों की गवाही हुई और उसकी मॉनिटरिंग हुई पूरी। और जिन लोगों के पास घर पे पर्याप्त जगह नहीं थी उनके लिए सरकारी क्वारंटीन की फैसिलिटी की गई, शानदार फैसिलिटी। और दो दो जिलों पर एक एक वरिष्ठ आई एस अधिकारी को एक क्वारंटीन फैसिलिटी को देखने का जिम्मा दिया मुख्यमंत्री जी ने। और एसीएस स्तर के अधिकारी श्रीमती वीणु गुप्ता जी को पूरे Rajasthan की क्वारंटीन फैसिलिटीज़ को मॉनिटर करने का काम दिया। अब अपवाद स्वरूप कोई शिकायत आ सकती है, लेकिन सरकार ने, मुख्यमंत्री जी ने बेहतरीन प्रबंधन किया और उसी का नतीजा है कि हमारे पॉजिटिव केसेस का ग्राफ एकदम पहले बढ़ा था, वो धीरे धीरे फ्लैट हुआ और अब डाउन हो रहा है।
ये आंकड़े कहते हैं।
बिल्कुल सर, आपके ये प्रयासों की वजह से ही रिकवरी दर जो आपने बताई 68.77 परसेंट रही। और अभी जो सर जो केसेज पॉजिटिव केसेज आ रहे हैं उनमें प्रवासी जो मजदूर बाहर से जो आ रहे हैं जिनको सरकार ला रही है उनमें अधिकांश तौर पर प्रवासी केस जो हैं वो पॉजिटिव आ रहे हैं, तो ऐसे में क्वारंटाइन की व्यवस्था है उसको और सुदृढ़ करने की आवश्यकता है।
नहीं, क्वारंटीन की तो उनके आने से पहले ही सुदृढ़ की मुख्यमंत्री जी ने जो सावधानी बरती है उसी सावधानी का नतीजा है कि गाँवों में पॉजिटिव केसेज आए, उनको आइडेंटिफाई किया गया, लेकिन उसके बावजूद संक्रमण बढ़ने नहीं दिया। एक तो ग्रामीण जनता खुद जागरूक थी, दूसरा व्यवस्थाएं हमारी इतनी उम्दा थी कि जो आया उसने आवश्यक रूप से चौदह दिन के क्वारंटीन का पालन किया, चाहे वो होम क्वारंटीन में रहा है चाहे वो संस्थागत क्वारंटीन में रहा है, उसकी मॉनिटरिंग बराबर जिस ढंग से हुई। अब तो आप देखेंगे कि आने वाले दस पंद्रह दिनों में नए पॉजिटिव केसेस कितने आते हैं वो मैं नहीं कहता, लेकिन जो एग्जिस्टिंग केसेस हैं हमारे उनका ग्राफ नीचे जाएगा और जा रहा है। हमारी रिकवरी रेट आपका मैंने आपको बताया कि 68.66 परसेंट है और पॉजिटिव केसेस जो है वो 2.14 परसेंट है और मृत्यु दर हमारी 2.14 है। तो हर इंडेक्स में कल भारत सरकार ने 10 राज्यों का आंकड़ा जारी किया था, उसमें हर चीज़ में हर इंडेक्स में Rajasthan सबसे टॉप पे है 10 बड़े राज्यों में देश के। तो ये अपने आप में जिस कमिटमेंट के साथ हमारी सरकार काम कर रही है, मुख्यमंत्री जी काम कर रहे हैं, हमारी ब्यूरोक्रेसी काम कर रही है, पुलिस काम कर रही है, मेडिकल डिपार्टमेंट में डॉक्टर्स, नर्सिंग स्टाफ, पैरामेडिकल, स्वास्थ्यकर्मी एक टीम भावना के रूप में जो काम कर रहे हैं, उसका नतीजा है जिस तरह से लोगों ने समर्पण के साथ काम किया है और लोगों ने जिस अनुशासन का परिचय दिया है, इसीलिए Rajasthan में इस संक्रमण पर काबू पाया।
सर, जांच कैपेसिटी आपने लगातार प्रयास भी रहा कि जांच की कैपेसिटी बढ़ाई जाए। अभी भी आपने कुछ दिनों पहले वीसी जो की सभी एमएलए के साथ, तो उसमें भी ये कहा कि पच्चीस हज़ार जल्दी जो पर डे की कैपेसिटी है वो उसके सरकार लगातार प्रयास कर रही है। अब भी कितनी कैपेसिटी है सरकार की, कितने रोज जांच हो रही है और पच्चीस हज़ार कब तक हो जाएगी पूरी जांच?
देखिए, मुख्यमंत्री जी ने जो संकल्प व्यक्त किया है वो ये कहा है कि राज्य के हर जिला मुख्यालय पर जांच की सुविधा होगी। हमने अब तक पंद्रह जिलों में ये जांच की सुविधा उपलब्ध करा दी और पंद्रह जिलों में भी इक्कीस जगह पे है। जैसे Jaipur में हमारी तीन जगह, चार जगह जांच हो रही है, जोधपुर में भी तीन जगह हो रही है। इस तरह से मिला के Rajasthan में इक्कीस सेंटर पर जांच की सुविधाएं विकसित है। अठारह हज़ार दो सौ पचास जांचें प्रतिदिन हम आज के दिन कर सकते हैं और आने वाले तीन चार दिन में ये पच्चीस हज़ार हो जाएगी। दो मशीनें हमारी Cobas double eight double zero America से जो हमने मंगाई वो आने वाली है, वो आएगी तो नौ हज़ार टेस्ट उन दोनों मशीनें को, साढ़े चार हर मशीन का पर डे टेस्ट कैपेसिटी है, तो नौ हज़ार टेस्ट एकदम वो बढ़ेंगे, तो ये आंकड़ा तो पच्चीस हज़ार से भी ज़्यादा जाएगा।
और हर जिले में टेस्टिंग फैसिलिटी, अभी दस जिलों को हमने फैसला किया है जिनमें सर्वाधिक हमारे माइग्रेंट और प्रवासी राजस्थानी आए हैं, उनमें तो मेरे ख्याल से इस सप्ताह के अंदर अंदर उन दस जिलों में टेस्टिंग फैसिलिटी शुरू हो जाएगी। ये सिरोही, जालोर, नागौर, इधर से हमारा गंगानगर, Alwar, ये चित्तौड़, बांसवाड़ा, इस इस प्रकार ये जिले हैं जहाँ पे आने वाले एक वीक में और टेस्टिंग फैसिलिटी शुरू हो जाएगी।
बिल्कुल सर, जिस तरह के जो मरीजों को परेशानी हो रही थी, दूसरे रोगों को मरीज हैं उनको ये परेशानी हो रही थी, जिसको देखते हुए आपने ये निर्णय लिया कि एसएमएस को कोविड फ्री किया जाए और उसको एसएमएस अस्पताल को कोविड फ्री किया गया। अभी क्या स्थिति एसएमएस में है? ओपीडी सुचारू रूप से चल रही है, दूसरे जो मरीज हैं उनको इससे कितनी राहत?
देखिए, हमने चाहे कोविड चल रहा था और हमारे प्रमुख अस्पताल कोविड ट्रीटमेंट में लगे हुए थे, उस दौरान भी मुख्यमंत्री जी ने साढ़े पाँच सौ ओपीडी वैन, हमारे जो लॉकडाउन की वजह से लोगों का आना जाना रुका हुआ था, शहरों में भी कर्फ्यू की वजह से कोई बाहर नहीं, तो 550 ओपीडी वैन पूरे राज्य में भेजी, जिससे लाखों लोगों का अन्य बीमारियों का इलाज हुआ। और फिर टेलीमेडिसिन शुरू की आठ से दो बजे तक, जिसको ई मित्र से हमने जोड़ा। और अब पहले जयपुरी अस्पताल को हमने फ्री किया, कोविड फ्री, एसएमएस को अब कोविड फ्री किया। राज्य के प्रमुख चिकित्सालय जहाँ जहाँ भी है, हर जगह समाचार पत्रों में आप पढ़ना कि उनका क्रम जारी है। डेजिग्नेटेड कोविड हॉस्पिटल अलग होंगे, यहाँ जैसे आरयूएचएस को बनाया हमने, ईएसआई को फ्री कर दिया हमने, जय जयपुरिया को फ्री कर दिया, एसएमएस को फ्री कर दिया। इस तरह से हर जिलों में बड़े अस्पतालों को फ्री कर रहे हैं, ताकि जो हमारे राष्ट्रीय कार्यक्रम हैं और जो क्रॉनिकल डिजीज़ के हमारे दूसरे पेशेंट्स हैं, उनके ट्रीटमेंट भी बदस्तूर जारी रहे। कई सर्जरीज टल गई थी जो जिनको जल्दी नहीं थी, रुक सकते थे, उनको हमने अपील की पहले कि आप कुछ दिन रुक जाओ, बाद में करा लें। वो डेफर्ड सर्जरीज हैं, वो भी अब हो जाएंगी आराम से। तो कुल मिला के Rajasthan में एक नया वातावरण बना है चिकित्सा जगत में, और जिस ढंग से कोविड पे हमने अब तक नियंत्रण किया, आगे क्या होगा कोई नहीं कह सकता।
सर, इस संकट के समय में आपने एक और बोल्ड डिसीजन लिया है, प्राइवेट जो हॉस्पिटल्स हैं उनको भी कोविड का इलाज के लिए इंस्ट्रक्शन दिए हैं कि ऐसे संकट के समय उनको भी सरकार की मदद के, आम जन की मदद के लिए आगे आना चाहिए।
जब निजी क्षेत्र के चिकित्सालय सरकार की हर योजनाओं से लाभ उठाते हैं, ज़मीनें और कोई रियायत या रियायत नहीं भी हो तो उन्हें स्वीकृति दे रहे हैं हम उनको, तो जनता की सेवा का ही तो उद्देश्य है उनका भी। तो महामारी आती है, कभी-कभी आती है या विपत्ति आती है, उस विपत्ति में सरकार के साथ और जनता के साथ खड़ा रहना उनका भी कर्तव्य है। कई लोगों ने अच्छा रोल प्ले किया प्राइवेट सेक्टर के लोगों ने, और कई लोगों ने आनाकानी भी की, रेफर कर दिए सरकारी स्कूल अस्पतालों में। उनको चेतावनी दी गई है कि आप अगर ये करेंगे तो सरकार फिर एक्शन करेगी आपके खिलाफ, क्योंकि मुसीबत के दौर में अगर निजी क्षेत्र में काम करने वाले चिकित्सालय आम जनता के हित में खड़े नहीं होंगे तो फिर इन चिकित्सालयों पर कार्रवाई तो सरकार को करनी पड़ेगी।
सर, एक राज्य सरकार ने निर्णय लिया कि दो साल तक एमएलए लेड का जो पैसा है वो स्वास्थ्य सेवाओं पर ही खर्च होगा। निरोगी Rajasthan का नारा राज्य सरकार ने दिया, अपनी सरकार बनी तो निरोगी Rajasthan का नारा दिया। ऐसे में जो ये पैसा है दो साल तक एमएलए लेड का, वो स्वास्थ्य सेवाओं पर खर्च होगा तो निरोगी Rajasthan को भी और ज़्यादा बेहतर तरीके से।
देखिए, जब हमारी सरकार का एक साल पूरा हुआ तो मुख्यमंत्री जी ने संकल्प व्यक्त किया था कि Rajasthan निरोगी बने और उसके लिए आम आदमी में ये ये जागरूकता का भाव पैदा कर सकें हम कि उसके खुद के मन में ये बात आ जाए कि मुझे स्वस्थ रहना है। उसके लिए उत्प्रेरक की भूमिका या ब्रांड एम्बेसडर कह दो उसको स्वास्थ्य विभाग का, क्योंकि हमारे जो कार्यक्रम चल रहे हैं, चाहे टीकाकरण है, चाहे हमारी प्रेग्नेंट बहनों की प्रसव पूर्व देखभाल है, प्रसव के दौरान या प्रसव के बाद में क्या देखभाल करनी है, या हमारे जो टीबी उन्मूलन के कार्यक्रम है या कैंसर से जो लड़ने के कार्यक्रम है और राष्ट्रीय कार्यक्रम है, उन तमाम कार्यक्रमों में आम जनता की भागीदारी सुनिश्चित करें, तभी तो ये कार्यक्रम की सफलता सुनिश्चित कर पाएंगे। हमारे मेडिकल डिपार्टमेंट की टीम, हमारे हेल्थ वर्कर्स वो काम कर भी रहे थे, लेकिन उसको और इंटेंसिफाई करने के लिए मुख्यमंत्री जी ने संकल्प व्यक्त किया था कि प्रदेश के हर राजस्व ग्राम से हम एक हमारी बहन और एक हमारे भाई जो स्वेच्छा से गांव की सेवा करना चाहते हैं चिकित्सा के क्षेत्र में, आप गांव को निरोगी बनाने का काम करना चाहते हैं, उनको स्वास्थ्य मित्र का नाम देके हमने एक कार्यक्रम अनाउंस किया था। उसमें हमने सत्ताईस हजार आदमी चयनित कर लिए थे, ट्रेनिंग भी हो गई थी उनकी। इसी बीच में कोरोना आ गया तो फिर सभी लोगों का ध्यान इसमें लग गया। अब फिर से हमने इस मुहिम को शुरू किया है और इस जून के महीने में ये सिलेक्शन का प्रोसेस हमारा पूरा हो जाएगा। चालीस हजार से ज़्यादा राज्य में राजस्व गांव हैं, हर गांव से दो दो, एक बहन और एक भाई, उनका सिलेक्शन करेंगे। ट्रेनिंग होगी उनकी, पहले ट्रेनर्स ट्रेनिंग होगी यहाँ पे, फिर ब्लॉक्स में उनकी ट्रेनिंग का प्रोग्राम होगा। कुल मिला के Rajasthan में हर कार्यक्रम की सफलता को हम सुनिश्चित कर लें। हर व्यक्ति को हेल्थ अवेयरनेस के बारे में जानकारी हो कि मुझे जांच भी करानी है, मुझे स्वस्थ रहना है, मुझे धूम्रपान नहीं करना है, मुझे इसमें दस उद्देश्य रखे हैं हमने। व्यसन नहीं करना है, पर्यावरण को ठीक रखना है, बुढ़ापे में जिस तरह की देखभाल करनी है वो करनी है, किशोरावस्था में क्या-क्या समस्याएं आती है उनके ऊपर बात करनी है, जनसंख्या नियंत्रण उस पर हम लोगों को समझा पाएं, 130 करोड़ इस देश में लोग हैं आज, संसाधन कितने भी बढ़ाओ आप, बढ़ती हुई आबादी रहेगी तो फिर वो संसाधन कम होते जाएँगे। आम आदमी में खुद में ये भावना है कि मुझे सीमित जनसंख्या रखनी है, तो ये सब चीज़ें ऐसी है जो अवेयरनेस के माध्यम से आ सकती है। इसीलिए निरोगी Rajasthan और ये स्वास्थ्य मित्र, ये हमारा अभियान चल रहा है आने वाले समय में बहुत तेजी से। और जो एमएलए लेड का आपने कहा, Rajasthan पहला स्टेट है क्योंकि संसद में तो भारत सरकार ने दो साल का ख़त्म ही कर दिया एमपीज का, एमपी लेड यहाँ ख़त्म करने की बजाय मुख्यमंत्री जी ने ये कहा है कि हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत किया जाना चाहिए Rajasthan के अंदर। तो ये जो पैसा है उन्हीं की अनुशंसा पर एमएलएज की, उनके खुद के निर्वाचन क्षेत्र में जो भी कमियां हैं, चाहे इक्विपमेंट्स की कमी है, बिल्डिंग की कमी है, जो भी हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर में उनको लगता है पीएचसी, सीएचसी, सब सेंटर, हमारे डिलीवरी पॉइंट हाइजीनिक हों, सुविधाजनक हों, तो संस्थागत प्रसव भी हमारे अच्छे तरीके से हो सकें, ये तमाम चीज़ों पर ध्यान देने की बात है। और पूल करके अगर ज़िले के सबसे बड़े अस्पताल में वो ज़्यादा सुविधाएं विकसित करना चाहें तो सारे ज़िले के विधायक मिलके थोड़ा-थोड़ा पैसा दे के वहाँ सारी सुविधाएं, ताकि उस ज़िले के लोगों को तो हम सबको लाभ मिल सकता है जो बड़े अस्पताल के लिए। तो ये सब प्लानिंग का पार्ट है, आने वाले समय में इसी पे सरकार काम करेगी।
बिल्कुल सर, congress पार्टी की सर एक मांग है कि केंद्र सरकार से कि दस हजार रुपये जो आयकर दाता नहीं है उन गरीबों को दिए जाए ताकि अर्थव्यवस्था है वो पटरी पर आ सके, रोजगार है नरेगा में वो सौ दिन से बढ़ाकर दो सौ दिन किया जाए। और सर इसी के साथ एक सवाल कि आपको इस कोविड की लड़ाई में केंद्र सरकार का कितना सहयोग मिला?
देखिए, अभी पंद्रह हजार करोड़ उन लोगों ने पहले कहा था कि पंद्रह हजार करोड़ हम कोविड के मैनेजमेंट के लिए हेल्थ सेक्टर में देंगे। उस पंद्रह हजार में से दो सौ एक करोड़ रुपए हमको दिए थे यहाँ। ये, ये तो हमारे स्वास्थ्य विभाग की बात है। बाकी तो दो लाख करोड़ का जो पैकेज है उस पर तो अर्थशास्त्री सब बता ही रहे हैं कि उसकी सच्चाई क्या है, वो ऋण है या वो किसी को दिया जा रहा है। आपको जिस नरेगा की मजाक देश की सबसे बड़ी पंचायत लोकसभा में ढोल और नगाड़े बजा बजा के की गई, आज उस सच्चाई से रूबरू वर्तमान सरकार को होना पड़ा कि नहीं होना पड़ा? इस देश का जीवनदायिनी योजना है ये जो सोनिया गांधी जी ने और मनमोहन सिंह जी ने शुरू की थी। आज इस सच्चाई को कबूल करना पड़ा जिन लोगों ने इसका मखौल उड़ाया। ये नरेगा नहीं होता तो ये कितने लोग मरते, इसकी कल्पना कोई कर सकता है? उसी नरेगा को मजबूत करने की जरूरत है। और सौ दिन की बजाय दो सौ दिन आप कर दो, उस गरीब मजदूर को जिसने रास्ते में दम तोड़ दिया, जिसके परिवार के सदस्य उससे बिछुड़ गए, जिस ढंग की यातनाओं के दौर से गुजरना पड़ा, जो दुर्गति हुई है लेबर्स की, श्रमिकों की, गरीबों की, इस दौर में, वो भयावह दृश्य सोशल मीडिया पे आम आदमी ने देखे हैं। बहुत ही करुणामय दृश्य थे वो, ऐसे दर्दनाक दृश्य बहुत कम देखने को मिलते हैं। तो आज सरकार को पहल करनी चाहिए। एमएसएमई है, आप उनको ऋण दोगे वो खड़ी नहीं हो सकती, आप उनको सहायता दो, उससे रोजगार मिलेगा लोगों को। नरेगा 200 दिन का करो और इन गरीबों को जिनके खाने का अनाज नहीं है घर में, पहली मुश्त एक तो कम से कम दस हजार रुपये उनके अकाउंट में ट्रांसफर करो और लग छः महीने तक साढ़े सात हजार रुपये उनके अकाउंट में दो, तब तो वो खड़े होंगे, उनकी परचेजिंग पावर बढ़ेगी तो हमारे उद्योग धंधे भी चल जाएंगे। वरना उद्योगों में कोई भी पैदा होता रहे, खरीदार नहीं है तो कैसे देश की इकोनॉमी पटरी पे आएगी? ये तो एक आम आदमी के समझ में आने वाली चीज़ है और इसके लिए भारत सरकार को आगे आके और कोई सार्थक कदम उठाने पड़ेंगे, कोई मनी ट्रांसफर का काम करना पड़ेगा, कैश। ये बातों से नहीं चलेगा देश। अब अब तो आम आदमी के पेट में रोटी चाहिए, रोजगार चाहिए हाथ में, उद्योग धंधे वापस खड़े हों और हमारा साइकिल चले, तब अर्थव्यवस्था पटरी पे आएगी। पर अर्थव्यवस्था तो पटरी से उतर गई है।
तो ये थे चिकित्सा मंत्री रघु शर्मा, जिन्होंने कहा है कि राज्य सरकार के साथ चिकित्सा विभाग भी और तमाम जो विधायक विभाग हैं सरकार के, वो मिलकर कोविड की लड़ाई में काम कर रहे हैं। साथ ही केंद्र सरकार से उन्होंने अपील की है कि गरीबों के जो आयकरदाता नहीं है, congress पार्टी ने जो मांग रखी है उनको दस हजार रुपये दिए जाएं ताकि अर्थव्यवस्था का पहिया है वो पटरी पर आ सके। वीडियो जर्नलिस्ट रामकिशन सैनी के साथ दिनेश कसाना, A1TV, Jaipur.